Hello friends, welcome to our YouTube channel study our life. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपका Bihar daroga Gyan Bindu GS academy का जो प्रीवियस ईयर का बुक आया था, जो कि आपका इसमें 2008 से लेके 2022 तक का जितने भी बिहार दरोगा के एग्ज़ाम हुए थे, सारे एग्ज़ाम के प्रीवियस ईयर का कलेक्शन था। साथ में आपका स्टडी नोट्स जो समान अध्ययन का है वो भी प्रोवाइड किया गया था। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि इसमें जो प्रैक्टिस सेट टोटल 18 थे, टोटल 18 प्रैक्टिस सेट थे। तो आज आप इस वीडियो में देखने वाले हैं लास्ट प्रैक्टिस सेट, जो कि आज पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा। और टोटल 18 प्रैक्टिस सेट का जो वीडियो है उसका प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जो लोग अभी तक नहीं देखे हैं जाके देख सकते हैं। एकदम वहाँ पे जो है पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ आपको पूरा प्रैक्टिस सेट करवाया गया है। साथ में इसका जो स्टडी नोट्स है ये देख सकते हैं, भाग एक से लेके भाग एक, भाग दो, भाग तीन, तो टोटल यहाँ भाग नौ तक पार्ट वन पार्ट टू में जो है दो वीडियो आपका इसका आ चुका है। और एक वीडियो और आएगा आपका जिसमें कि भाग दस से लेके भाग अठारह तक का जो स्टडी नोट्स होगा उसे भी हम प्रोवाइड करेंगे। तो उम्मीद करेंगे कि आप सभी जो डिमांड किए थे मैं उसे पूरा की, तो आप लोग भी मेरे डिमांड को पूरा करेंगे और मेरे वीडियो को शेयर करेंगे। वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक कर देंगे। चैनल पे जो लोग पहली बार आए होंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो चलिए हम सेट नंबर की ओर बढ़ते हैं। आज का जो सेट है हमारा तेईस चार दो हज़ार आठ वाला, उसे देखते हैं। तो ये रहा आपका तेईस चार दो हज़ार आठ का जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है उसे। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पे सबसे पहले देखेंगे कि शेरशाह के बचपन का नाम था। तो शेरशाह के बचपन का नाम क्या था? तो शेरशाह के बचपन का नाम फरीद था। क्या था? फरीद था। शेरशाह सूरी जो था या फिर शेर खां कहें, ये 1540 से 1545 ईस्वी तक शासन करता है, मतलब इसका कार्यकाल रहता है 1540 से 45 तक। इसका जन्म 1472 ईस्वी में होता है। सूर्यवंश का द्वितीय अफगान साम्राज्य का स्थापना इसी के द्वारा किया जाता है। और पहला था लोदी वंश। पहला कौन था? लोदी वंश था, लोदी वंश था जो कि अफगान साम्राज्य का था। शेरशाह के बचपन का नाम फरीद खां था। शेर खां को शेर खां की उपाधि देने वाला बहार खां लुहानी था। इसने फरीद खां को शेर को मारने के उपलक्ष्य में जो है वो शेर खां की उपाधि प्रदान किया था। उसके बाद चौसा का युद्ध के बारे में बात करें तो चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस में शेरशाह और हुमायूं के बीच होता है, जिसमें हुमायूं हार जाता है और हुमायूं को पराजित करने के बाद शेर खां शेरशाह सुल्तान ए आदिल, सुल्तान ए आदिल की उपाधि ग्रहण किया था। फिर कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध होता है सत्रह मई 1540 को शेरशाह और हुमायूं के बीच हुआ था और उसके बाद वह गद्दी पर बैठता है। शेरशाह की मुद्रा की अगर हम बात करें तो उन्होंने चांदी के सिक्के रुपया, जो कि 178 ग्रेन का होता था और कहीं-कहीं 180 भी देखने को मिलेगा, तांबे के सिक्कों को दाम जो कि 380 ग्रेन का होता था, इसने चलाया। शेरशाह के समय सोने के सिक्के एक सौ सड़सठ ग्रेन, जिसको असरफी कहते थे, असरफी।
सड़क की बात करें तो बंगाल में सोनार सो, सोनार गांव से आगरा, दिल्ली होते हुए लाहौर तक एक सड़क बनवाया और ये सड़क सड़क ए आजम कहलाती है, जिसे अब ग्रैंड ट्रंक रोड कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रैंड ट्रंक रोड रोड कहते हैं। भवन और इमारत की बात करें तो शेरशाह ने रोहतासगढ़ किला, दिल्ली का पुराना किला, दीनपनाह को तुड़वाकर एक दीनपनाह को तुड़वाकर एवं उसके अंदर किला ए कुहाना सासाराम बिहार में स्वयं का मकबरा बनवाया। बिहार में है, सासाराम में। शेरशाह ने 1541 ईस्वी में पाटलिपुत्र को पटना के नाम से पुनः स्थापित किया 1541 में। शेरशाह सूरी के समकालीन थे, वो थे मलिक मोहम्मद जैसी, जिनकी रचना थी पद्मावत। हसन अली खां और हसन अली खां की रचना है तवारीख ए दौलते शेरशाही। शेरशाह की मृत्यु की बात करें तो 22 मई 1545 ईस्वी को कालिंजर पर आक्रमण के समय तोपखाना फट जाने से मृत्यु हो गई और मृत्यु के समय उक्का नामक का आग्नेयास्त्र चला रहा था। कालिंजर का शासक कीरत सिंह था। कौन था? कीरत सिंह। चलिए रहीम की बात करें तो रहीम, इसका नाम था अब्दुल रहीम खान ए खाना। ये अकबर के नौरत्न में से एक थे। वह बैरम खां के पुत्र थे, बैरम खां के पुत्र। जहांगीर की बात करें तो जहांगीर जो है इसका कार्यकाल 1605 से 1627 था और इसके बचपन का नाम सलीम था। इसका जन्म होता है 30 अगस्त पंद्रह को। जहांगीर के बचपन का नाम सलीम था। जहांगीर ने दो असप्पा सी असप्पा प्रथा चलाई, दो असप्पा और सी असप्पा प्रथा चलाई। जहांगीर ने अपने जीवन गथा तुजुक ए जहांगीरी की रचना फारसी भाषा में की थी। जहांगीर ने अपनी जीवन गथा तुजुक ए जहांगीरी की रचना फारसी भाषा में की थी और मुगल काल में चित्रकला का चरमोत्कर्ष जहांगीर के काल में आया। जहांगीर के काल को चित्रकला का स्वर्णयुग कहा जाता है। उसके दरबार में उस्ताद मसूर, जहांगीर के दरबार में उस्ताद मसूर अबुल हसन महत्वपूर्ण चित्रकार थे। नूरजहां की मां असमत बेगम गुलाब से इत्र बनाने की विधि की खोज की थी। मृत्यु 28 अक्टूबर 1627 को भीमबार नामक स्थान पर हो गई और इन्हें रावी नदी के तट पर शाहदरा लाहौर में दफनाया गया। मुरीद की बात करें तो मुरीद सूफी विचारधारा में गुरु को पीर और शिष्य को मुरीद कहा जाता था। सूफी विचारधारा में गुरु को पीर और शिष्य को मुरीद कहा जाता था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में होती है। इसकी स्थापना एक अंग्रेज अधिकारी ए ओ ह्यूम ने किया था। प्रथम अधिवेशन 28 दिसंबर 1885 को बॉम्बे स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में हुई थी और इस अधिवेशन में बहत्तर सदस्य ने हिस्सा लिया था और इसकी अध्यक्षता डब्ल्यू सी बनर्जी ने की थी। डब्ल्यू सी बनर्जी ने। सुरेंद्रनाथ बनर्जी 1850 सौ पंचानवे सुरेंद्र नाथ बनर्जी अठारह सौ पंचानवे का कांग्रेस का पूना अधिवेशन की अध्यक्षता किए थे। तीसरा है व्यापंगत का सिद्धांत से कौन संबंधित रहा? तो व्यापंगत के सिद्धांत से संबंधित जो थे वो थे आपके लॉर्ड डलहौजी। कौन थे? लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी 1848 से 1856 तक इसका कार्यकाल था और व्यापंगत के सिद्धांत, जिसको डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स भी कहा जाता है, के आधार पर अनेक रियासतों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया। उसकी राजनीति साम्राज्यवादी नीति पर आधारित थी। उसकी नीति कैसी थी? साम्राज्यवादी नीति पर आधारित थी। शिक्षा में सुधार के लिए वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन ईस्वी में प्रमुख, मतलब शिक्षा में सुधार जो है इसके लिए वुड डिस्पैच उसकी प्रमुख then है अठारह सौ चौवन में। डलहौजी ने द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध में बर्मा को पराजित कर अठारह सौ बावन ईस्वी में लोअर बर्मा एवं पीगू का अंग्रेजी साम्राज्य में विलय कर लिया। अठारह सौ बावन में इनाम कमीशन की स्थापना की गई थी और जिसका उद्देश्य भूमिकर रहित जागीरों को पता करके उन्हें छीनना था। डलहौजी को भारत में रेलवे का जनक माना जाता है। डलहौजी को भारत में रेलवे का जनक माना जाता है। उसी के समय सर्वप्रथम 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को बम्बई से थाने के बीच 34 किलोमीटर रेल चलाया गया था। 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी को कहाँ से? बॉम्बे से थाने के बीच 34 किलोमीटर रेल चलाई गई थी। उसने पृथक रूप से भारत में पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग का स्थापना किया था। किसने? डलहौजी ने। अठारह सौ चौवन में स्वतंत्र विभाग के रूप में लोक सेवा विभाग की स्थापना किया और शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया। डलहौजी का शासनकाल उसके व्यापंगत सिद्धांत के कारण अधिक याद किया जाता है। इसी नीति के तहत अंग्रेजी साम्राज्य में विलय किए गए राज्य थे। सर्वप्रथम सतारा था 1848 में। 1848 में पहला साम्राज्य कौन था? सतारा। दूसरा जैतपुर था, जोधपुर बुंदेलखंड का। तीसरा संबलपुर उड़ीसा का अठारह सौ उनचास में और उसके बाद बघाट हिमाचल प्रदेश का 1850 में, उदयपुर मध्य प्रदेश का अठारह सौ बावन में, झांसी अठारह सौ तिरपन में, नागपुर अठारह सौ चौवन में। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में अवध को कुशासन का आरोप लगाकर अंग्रेजी राज्य में क्या कर दिया गया? मिला लिया गया। वो तो डलहौजी के बारे में देखे, अब देखेंगे कैनिंग के बारे में, जो कि कैनिंग का कार्यकाल कब से कब तक था? तो कैनिंग का कार्यकाल अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ तक था। इसी के काल में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में प्रथम विद्रोह हुआ था और इसी के समय इंडियन हाई कोर्ट एक्ट 1861 के द्वारा बॉम्बे, कलकत्ता एवं मद्रास में एक एक उच्च न्यायालय की स्थापना की गई। इसमें अठारह सौ उनसठ ईस्वी में नागरिक विधि संहिता, 1860 ईस्वी में मैकाले द्वारा तैयार भारतीय दंड संहिता आईपीसी धारा, 1861 में फौजदारी विधि संहिता का निर्माण करवाया।
अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में कैनिंग के समय ही महालेखा परीक्षक पद का सृजन किया गया, जो स्वतंत्र स्वतंत्रता के बाद नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कहलाया। कैनिंग द्वारा व्यापंगत सिद्धांत यानी राज्य विलय नीति को समाप्त कर दिया गया और इसी समय विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, जो कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर की देखरेख में अठारह सौ छप्पन में पारित हुआ। अठारह सौ इकसठ ईस्वी में Indian council act Indian council act पारित हुआ तथा पोर्टफोलियो प्रणाली लागू किया गया। भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी के तहत मुगल सम्राट पद को समाप्त कर दिया गया। फिर आता है लॉर्ड कॉर्नवालिस, सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे और अठारह सौ पाँच में फिर आता है। इसने सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में अस्थायी बंदोबस्त पद्धति को लागू किया लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। इसके तहत जमींदारी को अब भू राजस्व का लगभग 90 परसेंट यानी 10 का 11 भाग, कंपनी को लगभग 10 परसेंट एक का 11 भाग अपने पास रखना था। अस्थायी बंदोबस्त की योजना जॉन शोर ने बनाई थी। किसने? जॉन शोर ने। इसे बंगाल, उड़ीसा, बनारस, मद्रास के उत्तरी जिलों में लागू कर दिया गया। इसमें जमींदार भू राजस्व की दर तय करने के लिए स्वतंत्र थे और भू राजस्व वसूलने के लिए अन्य दो व्यवस्थाएं रैयतबारी और महलवारी थी। रैयतबारी और महलवारी किसके लिए थी? तो भू राजस्व वसूलने के लिए ये दो व्यवस्था थी। कॉर्नवालिस को भारत में नागरिक सेवा का जनक माना जाता है। किसको? कॉर्नवालिस को। चलिए लॉर्ड मिंटो के बारे में पढ़ते हैं। लॉर्ड मिंटो प्रथम के बारे में 1807 से लेके 1813 ईस्वी तक इसका कार्यकाल था। इसके काल में रंजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच 25 अप्रैल 1809 ईस्वी को अमृतसर की संधि होती है। मध्यस्थता किसने किया था? चार्ल्स मेटकॉफ ने। इसी के समय चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह ईस्वी अठारह सौ तेरह पास हुआ था। चलिए क्वेश्चन चार देखिएगा कि भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग था। भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग था। वॉरेन हेस्टिंग्स की अगर हम बात करें तो सत्तर सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ पचासी ईस्वी इसका कार्यकाल रहता है और इसने राजकीय कोषागार को मुर्शिदाबाद से हटाकर कोलकाता लाया था वारेन हेस्टिंग्स ने। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में कोलकाता में मुस्लिम शिक्षा के विकास के लिए प्रथम मदरसा स्थापित किया। इसी के समय सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में जोनानाथ डंकन ने बनारस में संस्कृत विद्यालय की स्थापना किया। गीता के अंग्रेजी में अनुवादकार विलियम बिलिंगसन्स चार्ल्स को हेस्टिंग्स ने आश्रय प्रदान किया। गीता के अंग्रेजी अनुवादकार कौन थे? विलियम बिलिंगसन्स थे, जिसको अंग्रेजों ने जो है हेस्टिंग्स ने आश्रय प्रदान किया था। इसी के समय सर विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में the Asiatic society of Bengal की स्थापना किया। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना सर विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी में किया। इसी के समय 1780 ईस्वी में भारत का पहला समाचार पत्र द बंगाल गजट का प्रकाशन जेम्स अंगस्टन हिक्की ने करवा किया था।
इसी के समय रेगुलेटिंग एक्ट के तहत सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में कलकत्ता में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई। इसी के काल में बोर्ड ऑफ रिवेन्यू की भी स्थापना की गई। सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति, जिसको हम लोग रिंग रिंग फेंस पॉलिसी बोलते हैं, जिसको वॉरेन हेस्टिंग्स से संबंधित है, ये इसे लागू किया गया। जितना भी पॉइंट है ये सारा इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड विलियम बेंटिंक 1828 से 1835 इसका कार्यकाल था। लॉर्ड विलियम बेंटिंक का 1833 ईस्वी के चार्टर एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। इस इस प्रकार भारत का पहला governor general Lord William Bentinck हुआ। और बंगाल का पहला पूछे तो वॉरेन हेस्टिंग्स था। बंगाल का पहला पूछे तो वॉरेन हेस्टिंग्स और भारत का पूछे तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक। उसके बाद है राजा राम मोहन राय के सहयोग से बेंटिंक ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को समाप्त कर दिया। किसके सहयोग से? बेंटिंक के सहयोग से राजा राम मोहन ने। अकबर और मराठा पेशवाओं ने भी सभी सती प्रथा पर सभी सती प्रथा पर क्या कर दिया? रोक लगाने का प्रयास किया। और इसी के समय मैकाले की अनुशंसा पर अंग्रेजी शिक्षा को माध्यम बनाया गया। क्वेश्चन पाँच देखिए, प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था? तो प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक कुमार गुप्त था। कौन था? कुमार गुप्त। प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कुमार गुप्त था। चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी कुमार गुप्त प्रथम या गोविंद गुप्त, क्या नाम था इसका? गोविंद गुप्त हुआ। कुमार गुप्त प्रथम या गोविंद गुप्त कहें। प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय को ध्वस्त करने वाला प्राचीन विश्वविद्यालय को ध्वस्त करने वाला एबक सेनानायक बख्तियार खिलजी था। एबक सेनानायक बख्तियार खिलजी। चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसको विक्रमादित्य भी कहा जाता है, ये 380 से तीन सौ चार सौ बारह ईस्वी तक इसका कार्यकाल था। इसे सांची के अभिलेख में देवराय एवं प्रवरसेन के अभिलेख में देवगुप्त कहा गया है। तो सांची के अभिलेख में देवराज और प्रवरसेन के अभिलेख में देवगुप्त कहा गया है चंद्रगुप्त द्वितीय को। मेहरौली स्तंभ लेख में राजा चंद्र का वर्णन है। इसकी पहचान चंद्रगुप्त द्वितीय से की गई है। चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को पराजित करने के बाद विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय ही चीनी बौद्ध यात्री फाहियान जो था 399 से 414 ईस्वी में भारत आया था। फाहियान। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में नौ रत्न रहते थे। वो नौ रत्न थे कालिदास, अमर सिंह, शंकु, धन्वंतरी, क्षपणक, बेताल भट्ट, वररुचि, घटकर्पर, वराहमिहिर। ये नौ रत्न थे जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे। चंद्रगुप्त द्वितीय ने कालिदास को अपना दूत बनाकर कुंतल नरेश के दरबार में भेजा था। कुंतल नरेश के दरबार में।
समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त 335 से 380 ईस्वी तक इसका कार्यकाल रहता है और ये चंद्रगुप्त प्रथम के पुत्र थे। समुद्रगुप्त के विषय में जानकारी हरिसेन रचित प्रयाग प्रशस्ति इलाहाबाद स्तंभ लेख से प्राप्त होती है। समुद्रगुप्त अपनी विजयों के लिए प्रसिद्ध था, उसे समरसत कहा गया है। क्या समरसत कहा गया है? जिसका अर्थ होता है, जिसका क्या अर्थ होता है? सौ युद्धों का विजेता। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन की संज्ञा बी ए एम स्मिथ ने दिया था। एरन अभिलेख। एरन अभिलेख में भानुगुप्त की चर्चा मिलती है। इसमें समुद्रगुप्त की पत्नी का नाम दंत देवी वर्णित है। समुद्रगुप्त को कविराज भी कहा जाता है। समुद्रगुप्त को कई सिक्कों पर बीना वादन करते हुए दर्शाया गया है। समुद्रगुप्त के काल में छह प्रकार की स्वर्ण मुद्राएं मिली: गरुड़, अश्वमेघ, धनुधर, व्याघ्रहंता, परुषी और बीनाशारण। समुद्रगुप्त ने अश्वमेघ, विक्रमांक एवं परम भागवत प्रथम गुप्त शासक की उपाधि धारण किया था। किसने? समुद्रगुप्त ने, विक्रमांक एवं परम भागवत। चलिए अब धर्मपाल के बारे में पढ़ते हैं। धर्मपाल, इसका कार्यकाल 1770 से लेकर 1810 ईस्वी तक था। धर्मपाल ने नालंदा विश्वविद्यालय का पुनरुत्थान किया और विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की, जहां ब्रजयान शाखा की पढ़ाई होती थी। गुजराती कवि सोढल ने धर्मपाल को उत्तरापंथी स्वामी की उपाधि दिया। गुजराती कवि सोंढल ने धर्मपाल को उत्तरापंथ स्वामी का उपाधि दे दिया। गौड़ी रीति नामक साहित्यिक विद्या का विकास पाल शासकों के समय हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं नेक्स्ट छः नंबर क्वेश्चन। सबसे पहला छः नंबर क्वेश्चन आपका कहता है कि छठा नंबर कि मुंगेर निम्नलिखित मुंगेर निम्नलिखित में से किसकी राजधानी थी? तो मुंगेर जो राजधानी थी वो मीर कसीम की राजधानी थी, जो बंगाल का नवाब 1760 ईस्वी में बना था और इसने अंग्रेजी हस्तक्षेप से बचने के लिए बंगाल की राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित किया और मीर कसीम ने सत्रह ईस्वी में बक्सर युद्ध में अंग्रेजी सेना के विरुद्ध अवध के नवाब मुगल सम्राट के साथ संयुक्त गठबंधन तैयार किया, परंतु अनंततः इस युद्ध में वह हेक्टर मुनरो के अधीन ब्रिटिश सेना से पराजित हुआ। क्वेश्चन नंबर सात है कि गुरु गोविंद सिंह की माता का नाम क्या था? तो गुरु गोविंद सिंह की माता का नाम जो था वो इसमें से कोई नहीं, क्योंकि गुरु गोविंद सिंह की माता का नाम गुजरी श्री था, गुजरी श्री। गुरु गोविंद सिंह 1675 से लेकर 1708 ईस्वी तक इनका कार्यकाल था। गुरु गोविंद सिंह का इनका जन्म बिहार के पटना में हुआ था। ये सिखों के दसवें एवं अंतिम गुरु हुए गुरु गोविंद सिंह। इसके बाद गुरु गुरु ग्रंथ साहब को गुरु मान लिया गया और उन्होंने अपने विचारों में विचारों को व्यवहार में परिणित करने के लिए सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में दल खलसा की स्थापना की। लुप्त आदि ग्रंथ को दसम पा, दसम पातशाह का ग्रंथ की संज्ञा से पुनः संकलित करवाया गया।
सिखों के लिए पांच ककार, केस, कक्ष, कंघा, कारा, कृपान को अनिवार्य किया गया। उन्हें उन्होंने पाहुल नामक एक त्यौहार चलाया और गुरु गोविंद सिंह ने पहाड़ी प्रदेश में पौंटा, पौंटा यानी हिमाचल प्रदेश नामक स्थान की स्थापना करवाया। ठीक है, कृष्ण अवतार नामक ग्रंथ की रचना, कृष्ण अवतार नामक ग्रंथ की रचना वहीं पर किया गया था। और गुरु गोविंद सिंह पुरुष सिख को सिंह और महिला सिख को कौर नाम टाइटल धारण करने को कहा, यानी कि पुरुष में सिंह और महिला में जो है वो कौर। उनका विचार, मैं चारों वर्णों को सिंह बना दूंगा और मुगलों को भारत से मिटा दूंगा, उनका यही विचार था। औरंगजेब की मृत्यु के बाद गुरु गोविंद सिंह ने उनके पुत्र बहादुर शाह का साथ दिया और बहादुर शाह ने गुरु गोविंद सिंह को पाँच हजार जात और पाँच हजार सवार का सवार का मनसब प्रदान भी किया था। उनकी मृत्यु के बाद गुरु की परंपरा समाप्त हो गई और अंत में सिखों का नेतृत्व बंदा बहादुर ने संभाला। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिख किसने लिखा? तो अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौटिल्य थे। कौटिल्य जिस जिन्हें विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है। इनके बचपन का नाम विष्णुगुप्त था। इनके पिता का नाम चणक था। चनक, चाणक्य नहीं चणक। चाणक्य को भारत का मैकियावेली भी कहा जाता है। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र की रचना की जिसका संबंध राजनीति से है। अर्थशास्त्र जो कि पंद्रह अधिकरणों 180 प्रकरणों में विभाजित है, इसके अनुसार राज्य के सात अंग बताए गए हैं। सात अंग में आप देखेंगे स्वामी जिसको राजा कहा जाता है, अमात्य मतलब मंत्री, मंत्री, मित्र, सेना, कोष, दुर्ग, जनपद। उसके बाद कौटिल्य के अनुसार राजा धर्म प्रवर्तक अर्थात सामाजिक व्यवस्था का संचालन होता था। कौन? कौटिल्य के अनुसार जो राजा होता था। कौटिल्य ने युद्ध के मामले में नैतिकता को गौण माना। एक मिनट। चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में अगर देखेंगे तो 322 से दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व इनका कार्यकाल होता है चंद्रगुप्त मौर्य का। चंद्रगुप्त मौर्य का जो जन्म है वो 345 ईसा पूर्व होता है और जस्टिन ने चंद्रगुप्त मौर्य को सेंट्रोकोटस कहा था। किसने? जन जस्टिन्स ने, जिसकी पहचान विलियम्स जोन्स ने चंद्रगुप्त मौर्य से किए थे। चंद्रगुप्त मौर्य मगध की मगध की राजगद्दी पर 322 ईस्वी पर बैठा था। चंद्रगुप्त मौर्य ने 305 ईस्वी पूर्व में सेलुकस निकेटर को हराया और चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन गुरु भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा दीक्षा ली थी। चंद्रगुप्त मौर्य और सेलुकस के बीच हुए युद्ध का वर्णन एपियानस ने किया है। किसने? एपियानस ने।
चंद्रगुप्त ने अपना अंतिम समय कर्नाटक के श्रवणबेलगोला नामक स्थान पर बिताया और चंद्रगुप्त की मृत्यु दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व श्रवणबेलगोला में उपवास के संलेखना, जिसको उपवास की विधि को ही संलेखना विधि कहते हैं, उसके द्वारा हो गई। आर्यभट्ट। आर्यभट्ट जो है ये पाँचवीं शताब्दी के गणितज्ञ, खगोल शास्त्री, ज्योतिष एवं भौतिकी विज्ञानी थे। ठीक है, आर्यभट्ट। आर्यभट्ट जो है ये गुप्त काल 320 से 550 ईस्वी तक के महान गणितज्ञ थे। उन्होंने आर्यभट्टियम की रचना की, आर्यभट्टियम की रचना की जो उस समय गणित का सारांश है। इसके चार खंड है। पहले खंड में उन्होंने वर्णमाला द्वारा बड़े दशमलव संख्याओं को दर्शाने की विधि का वर्णन किया है। दूसरे खंड में आधुनिक गणित के विषयों जैसे संख्या, सिद्धांत, ज्यामिति, त्रिकोणमिति, बीजगणित का उल्लेख किया है। आर्यभट्ट ने शून्य का खोज किया। आर्यभट्ट के शेष दो खंड खगोल विज्ञान पर आधारित हैं। आर्यभट्ट द्वारा रचित अन्य कृतियां दस गीतिका सूत्र और आर्यभट्ट गणितवाद हैं। कनिष्क की बात करें तो कुषाण वंश के संस्थापक प्रथम शासक कुजल कंडफिसस था। कुषाण वंश का सर्वाधिक प्रतापी शासक कनिष्क था। कनिष्क अठहत्तर ईस्वी में एक नए संवत को प्रारंभ किया जो कि शक संवत कहलाया। कनिष्क की प्रथम राजधानी पुरुषपुर यानी पेशावर और दूसरी राजधानी मथुरा थी। वसुमित्र, अश्वघोष, नागार्जुन, पार्स, चरक, महाचेत और संरक्षक कनिष्क के दरबार में विभूति थे। कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध धर्म की चौथी बौद्ध संगति ईस्वी के प्रथम शताब्दी का आयोजन कुंडलवन कश्मीर में प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान वसुमित्र की अध्यक्षता में हुआ। नागार्जुन को भारत का आइंस्टीन कहा जाता है। उनकी पुस्तक माध्यमिका सूत्र है जिसकी जिसको जिसमें सापेक्षता का सिद्धांत वर्णित है। नागार्जुन ने शून्यवाद के दर्शन का प्रतिपादन किया। चरक कनिष्क का राजवैद्य था जिसने चरक संहिता आयुर्वेद ग्रंथ की रचना की और अश्वघोष कनिष्क के राजकवि थे। उनकी पुस्तक बुद्ध चरित्र, बौद्धों का रामायण, महाविभास सूत्र बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहा जाता है के रचनाकार वसुमित्र है महाविभास के। गंधार कला एवं मथुरा कला शैली का विकास कनिष्क के समय ही हुआ। सर्वाधिक सोने के सिक्के कुषाण शासकों ने चलाया और सर्वप्रथम शुद्ध सोने के सिक्के हिंद यूनानी ने चलाया। सबसे अधिक सोने के सिक्के गुप्त वंश ने चलवाया। चलिए अगला देखते हैं, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो इस ये नारा भगत सिंह के द्वारा दिया गया था और इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह का नारा था। दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस का नारा था। मारो फिरंगी को मंगल पांडे का नारा था। इसके अलावे कर मत दो, कर मत दो का नारा सरदार वल्लभ भाई पटेल का था। विजयी विश्व तिरंगा प्यारा श्यामलाल प्रसाद, श्यामलाल गुप्ता प्रसाद का था। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी का नारा था। जनगण मनगण अधिनायक जय हो रविंद्रनाथ ठाकुर का था। साम्राज्यवाद का नाश हो, भगत सिंह का नारा था। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, बाल गंगाधर तिलक का नारा था। सारे जहां से अच्छा हिंदोसिता हमारा, इकबाल का नारा था। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस का नारा था। साइमन कमीशन वापस जाओ, लाला लाजपत राय का नारा था। Who lives if India dies, Jawaharlal Nehru. Who lives if India dies. Bharat छोड़ो हे राम करो या मरो, महात्मा गांधी का तीनों नारा था। पूर्ण स्वराज और आराम हराम है, जवाहरलाल नेहरू का नारा था। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, राम प्रसाद बिस्मिल का रचना नारा था, राम प्रसाद बिस्मिल का। जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। और जय विज्ञान इसमें अटल बिहारी वाजपेयी लगाए थे। जय जवान जय किसान जय विज्ञान, और जय जवान जय किसान जय विज्ञान और जय अनुसंधान हमारे माननीय वर्तमान के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी मोदी जी के द्वारा दिया गया है। बक्सर का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? तो बक्सर का युद्ध जो हुआ था, बक्सर का युद्ध ये हम आपको बता दें, बक्सर का जो युद्ध हुआ था ये हुआ था मीर कसीम और अंग्रेजी अंग्रेजों के बीच। किसके बीच? तो ये हुआ था मीर कसीम और अंग्रेजों अंग्रेजों के बीच। मीर कसीम जो था वो 1760 से 1763 ईस्वी तक इसका कार्यकाल था। 1760 ईस्वी में मीर कसीम को बंगाल का नवाब बनाया गया और मीर कसीम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर यानी कि मुगदलपुर स्थानांतरित किया था। नोट में दिया है कि बंगाल की राजधानी सबसे पहले ढाका थी मुगल काल से, फिर मुर्शिदाबाद हुई मुर्शिद कुली खां के द्वारा, फिर मुंगेर जो है वो मीर कसीम ने किया। बक्सर का युद्ध 22 अक्टूबर सत्रह ईस्वी को अंग्रेज एवं मीर कसीम अवध के नवाब शुजाउद्दौला एवं मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना के बीच होता है। कौन सा युद्ध? बक्सर का युद्ध 22 अक्टूबर सत्रह को। क्वेश्चन नंबर 11 देखेंगे कि जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर महावीर की मृत्यु पावापुरी में हुई थी, पावापुरी में। जैन धर्म की बात करें तो जैन धर्म के संस्थापक प्रथम तीर्थंकर श्री ऋषभदेव थे। जैन परंपरा में कुल 24 तीर्थंकर का उल्लेख मिलता है। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे, तेईसवें पार्श्वनाथ थे और अंतिम चौबीसवें क्रम के महावीर थे। जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक के रूप में महावीर स्वामी को माने जाते हैं। महावीर स्वामी का जन्म 540 ईस्वी पूर्व वैशाली के निकट कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। महावीर के बचपन का नाम वर्धमान था। महावीर को 12 वर्ष की तपस्या के उपरांत 42 वर्ष की उम्र में जृंबिका ग्राम के समीप ऋजुबालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे कैबल यानी कि ज्ञान की प्राप्ति हुई थी।
जैन प्रथम जैन भिक्षुणी दधिवाहन की पुत्री चंपा थी और महावीर बहत्तर वर्ष की आयु में राजगीर के निकट पावापुरी में निर्वाण को प्राप्ति हुए। मलराज सुस्तिपाल के राज्य प्रसाद में महावीर स्वामी का निर्वाण प्राप्त होता है। मल राजा सुस्तिपाल के राजप्रसाद में ही महावीर स्वामी का निर्वाण प्राप्त होता है। जैन धर्म के जो त्रिरत्न थे वो सम्यक दर्शन था, सम्यक ज्ञान था और सम्यक आचरण। ये जैन धर्म के त्रिरत्न हुआ करते थे। जैन धर्म आत्मा, पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करता था और ईश्वर को नहीं मानता था। जैन धर्म के दार्शनिक विचार सांख्य दर्शन यानी प्रवर्तक जिसके कपिल थे काफी प्रभावित हैं। बारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि भगवान बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। तो भगवान बुद्ध का जन्म नेपाल के तराई में स्थित कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक ग्राम में हुआ था, नेपाल में। बौद्ध धर्म जो है, बौद्ध धर्म की बात करें तो बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व कपिल वस्तु के लुम्बिनी, जो कि अब नेपाल है, वहाँ पे हुआ था। उनतीस वर्ष की अवस्था में सिद्धार्थ ने संसारिक दुखों से व्यथित होकर चुपके से गृह त्याग किया, जिससे बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहा गया। गृह त्याग के उपरांत सिद्धार्थ ने सर्वप्रथम वैशाली के अलार कलाम से सांख्य दर्शन की शिक्षा प्राप्त की और वो सिद्धार्थ बुद्ध के प्रथम गुरु हुए। इसके बाद उन्हें रुद्रक्राम पुत्र से राजगीर में योग का शिक्षा प्राप्त हुआ। बिना अन्न जल ग्रहण किए छह वर्ष की कठिन तपस्या के बाद 35 वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा के रात निरंजना नदी के किनारे एक पीपल वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति होती है। उसके बाद बुद्ध को बुद्ध एवं तथागत कहलाए। विश्व दुखों से भरा है का सिद्धांत बुद्ध ने छंदको उपनिषद से लिया है। क्वेश्चन तेरह देखेंगे, बिंबिसार किस वंश का राजा था? तो बिंबिसार हर्यक वंश का राजा था। बिंबिसार की बात करें हर्यक वंश का, तो हर्यक वंश जो था वो 545 ईस्वी से 412 ईस्वी पूर्व तक। बिंबिसार ने मगध में लगभग 545 ईस्वी पूर्व में हर्यक वंश का स्थापना किया। राजगिरी को अपना राजधानी बनाया। बिंबिसार का उपनाम श्रेणिक था। श्रेणिक वो बुद्ध के समकालीन एवं उसके अनुयायी थे। महात्मा बुद्ध की सेवा में बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को भेजा था। जीवक को अजातशत्रु पितृहंता शासक का उपनाम से कुनिक, अजातशत्रु का उपनाम कुनिक था। कुनिक अजातशत्रु का अर्थ होता है पितृहंता। और बौद्ध बौद्ध संगति का आयोजन, प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन अजातशत्रु के काल में चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व राजगीर में हुआ था। अजातशत्रु की हत्या चार सौ इकसठ ईस्वी चार सौ इकसठ ईस्वी पूर्व उसके पुत्र उदयन ने कर दिया और राजगद्दी पर बैठा। वह भी जैन धर्म का अनुयायी था। उदयन ने गंगा और सोन नदी के संगम पर पाटलिपुत्र यानी कि पटना का स्थापना किया। उसे मगध साम्राज्य की राजधानी भी बनाया और नागदशक हर्यक वंश का अंतिम शासक था।
चलिए आगे देखते हैं। आज ज़्यादा डिस्कशन नहीं दे, देंगे क्योंकि एक सेट आपका कम से कम आज चालीस पेज का है, तो चालीस पेज का बहुत लंबा जाएगा, इसलिए कुछ कुछ बता देते हैं, बाकी स्किप कर देते हैं। स्टडी नोट्स में आपको सारा मिल जाएगा। शिवाजी को किसने कैद कर लिया था? तो शिवाजी को कैद करने वाला औरंगजेब ने जयपुर भवन में कैद कर लिया था। शिवाजी को औरंगजेब ने जयपुर भवन में कैद करके रखा था। शिवाजी शिवाजी की अगर हम बात करें तो शिवाजी जो था वो मराठा साम्राज्य का संस्थापक था और मराठा साम्राज्य की नींव सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में रखी थी और रामगढ़ को अपनी राजधानी भी बनाया। शिवाजी का जन्म 6 अप्रैल 1627 को महाराष्ट्र के शिवनेर दुर्ग जुन्नार के समीप पूना में हुआ था। सोलह सौ उनसठ में बीजापुर के सेनापति अफजल खां को शिवाजी ने पराजित कर मार डाला। सोलह सौ तिरसठ में शिवाजी ने मुगल सूबेदार शाइस्ता खां को हराया, किंतु औरंगजेब के आदेश पर आमेर के राजा जयसिंह ने उन्हें बुरी तरह से पराजित कर 22 जून 1665 को पोरबंदर की संधि करने के लिए बाध्य कर दिया। शिवाजी ने सूरत को दो बार सोलह में और 1670 में लूटा था। सूरत को शिवाजी ने। औरंगजेब ने शिवाजी को राजा की उपाधि प्रदान किया और शिवाजी का प्रशासन अष्टप्रधान के परामर्श से चलता था, किंतु वह मंत्रिमंडल नहीं था। इस अष्ट अष्टप्रधान में पेशवा यानी कि प्रधानमंत्री महत्वपूर्ण होता था। शिवाजी का कर व्यवस्था मल्लिक अंबर की कर व्यवस्था पर आधारित था। मल्लिक अंबर की कर व्यवस्था पर शिवाजी ने जमींदारी एवं जागीरदारी व्यवस्था का विरोध किया और रैयतबारी व्यवस्था को क्या किया, अपनाया। चौथ चौथ जो था वो शिवाजी पड़ोसी राज्य पर आक्रमण नहीं करने का वादा करके उससे यह वसूलते थे और यह सरकारी राजस्व का एक चौथाई होता था। सरदेशमुखी 10% अतिरिक्त अधिभार था जो उस क्षेत्र से लिया जाता था जो मुगलों के अधीन था, पर मराठा उस पर दावा दावा करता था। सरजामी प्रथा का संबंध मराठा भू राजस्व व्यवस्था से है। सरजामी प्रथा का संबंध। शिवाजी का तांबे का सिक्का शिवराय कहलाता था और मात्र तिरपन वर्ष की उम्र में 3 अप्रैल 1680 को शिवाजी की क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 15 देखिएगा कि महात्मा गांधी कब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? तो 1924 में। 1924 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष महात्मा गांधी बने थे। महात्मा गांधी ने सिर्फ एक बार कांग्रेस के बेलगांव अधिवेशन 1924 के अध्यक्ष बने थे। महात्मा गांधी, इनका समय अठारह सौ उनहत्तर से 1948 तक स्टार्ट होता है। इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर में हुआ था। गांधी जी 9 जनवरी 1915 को दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आए। प्रवासी भारतीय दिवस जो भारत सरकार द्वारा नौ नौ तारीख को मनाया जाता है, 9 जनवरी को, जो कि शुरुआत 2003 में हुआ, इन्हीं के लौटने के उपलक्ष्य में मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस।
गांधी जी ने गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु बनाए और ब्रिटिश साम्राज्य ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी को केसर ए हिंद को केसर हिंद 1915 में अफ्रीका में लौटने के बाद उपाधि प्रदान की, अफ्रीका में ही प्रदान की। गांधी जी ने अपनी पुस्तक हिंद स्वराज्य में स्वराज्य की विस्तृत व्याख्या की। उन्होंने नवजीवन गुजराती में यंग इंडिया अंग्रेजी का संपादन किया और उन्होंने हरिजन पत्र का प्रकाशन 1932 ईस्वी में आरंभ किया। The experiment with my truth, the experiment with my truth Gandhi ji की आत्मकथा है। गांधी जी का सर्वप्रिय भजन वैष्णव जन को तैनू कहिए की रचना नरसिंह मेहता ने की थी। उन्होंने अहमदाबाद में साबरमती नदी के किनारे साबरमती आश्रम की स्थापना 1916 में किए और गांधी जी की हत्या 3 जनवरी 1948 को दिल्ली के बिरला भवन में प्रार्थना सभा में जाते समय नाथूराम गोडसे ने कर दी थी। 16 नंबर क्वेश्चन है कि बंगाल विभाजन हुआ था, तो बंगाल विभाजन कब हुआ था? 1905 में। बंगाल विभाजन की बात करें तो 1905 में हुआ था। बंगाल विभाजन लॉर्ड कर्जन द्वारा 1905 में किया गया। लॉर्ड मिंटो द्वितीय 1905 से 1910 ईस्वी में इसके समय आगा खां एक सलीमुल्ला खां के द्वारा ढाका में 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई और 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने की थी, वहां पे कांग्रेस का विभाजन होता है। इसके शासनकाल में 1907 में आंग्ल एवं रूसी प्रतिनिधि मंडलों के बीच बैठक हुई थी और मुगलों के लिए अलग निर्वाचन व्यवस्था मार्लो मिंटो सुधार अधिनियम 1909 द्वारा किया गया था। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान जो है ये आपका पटियाला में है। कहाँ पे? पटियाला में। नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है। लखनऊ, लखनऊ की बात करें तो चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है और नई दिल्ली में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। अठारह नंबर है राजा भोज निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित थे? तो राजा भोज जो थे वो परमार वंश के थे, परमार वंश से संबंधित थे। परमार वंश जो था वो परमार वंश की स्थापना उपेंद्र यानी कि कृष्णराज ने की थी। धरा नगरी जो कि प्राचीन राजधानी उज्जैन थी, परमार वंश की राजधानी थी। राजा भोज इस वंश के महत्वपूर्ण शासक थे और उसने अपनी राजधानी उज्जैन से बदलकर धारा कर दी थी। राजा भोज की उपाधि कविराज था। राजा भोज की उपाधि कविराज था और राजा भोज की रचनाएं भोज चंपू, सिंगार प्रकाश, शब्दानुशासन ये सभी राजा भोज की रचनाएं थी। इन्होंने चित्तौड़ में त्रिभुवन नारायण मंदिर की स्थापना की। नौसिधीय चरित्र के लेखक श्री हर्ष और प्रबंध चिंतामणि के लेखक मृत्युंग थे। उसके बाद है नव साहस चंडचारिता के रचयिता पदमगुप्त, दस रूपक के रचयिता धनंजय, धनिक हल्लायुध एवं अमित गति जैसे विद्वान वाक्यपति मुंज के दरबार में रहते थे। राजा भोज ने अपनी राजधानी में सरस्वती मंदिर का निर्माण करवाया।
क्वेश्चन 19 नंबर कहता है कि दिल्ली के लाल किले में स्थित मोती मस्जिद को किसने बनवाया था? तो मोती मस्जिद जो है दिल्ली के लाल किले में स्थित, उसका निर्माण औरंगजेब ने करवाया था। औरंगजेब ने सोलह सौ अंठावन से लेकर 1707 ईस्वी तक औरंगजेब का शासन था। औरंगजेब का जन्म 24 अक्टूबर 1618 ईस्वी को दोहाद गुजरात नामक स्थान पर हुआ था। औरंगजेब के गुरु थे मीर मोहम्मद हकीम। औरंगजेब एक सुन्नी धर्म को मानता था, उसने उसे जिंदा पीर कहा जाता था। इस्लाम नहीं स्वीकार करने के कारण जो सिख के नौवें गुरु थे तेंग बहादुर, उनकी हत्या औरंगजेब ने 1675 में दिल्ली में करवा दी थी। औरंगजेब सोलह सौ उनासी में जजिया कर को पुनः लागू किया था और औरंगजेब ने बीबी का मकबरा का निर्माण सोलह सौ उनासी में औरंगाबाद महाराष्ट्र में करवाया था। 20 नंबर प्रश्न है, कह रहा है कि 20 नंबर, वर्ष अठारह सौ सत्तावन में मेरठ में प्रथम सिपाही विद्रोह की आग किस दिन भड़की? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा 10 मई को। अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में प्रथम सिपाही विद्रोह की आग 10 मई रविवार को भड़की थी। 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को गाय एवं सुअर के चर्बी वाले कारतूस को बैरकपुर के 34वें नेटिव इन्फेंट्री के सिपाही मंगल पांडे ने उपयोग करने से क्या कर दिया? मना कर दिया और विद्रोह कर दिया। फलतः क्या हुआ कि 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को उनको फांसी दे दी गई। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ की पैदल टुकड़ी बीसवीं इन्फेंट्री ने, नेटिव इन्फेंट्री देसी पैदल सेना ने चर्बी वाले कारतूसों के प्रश्न पर विद्रोह कर दिया और इसके साथ ही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हो गई। 21 नंबर प्रश्न है कि महात्मा गांधी की हत्या नाथूराम गोडसे ने निम्नलिखित में से किस दिन किया था? तो महात्मा गांधी को 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने गोली मारकर उनकी हत्या कर दी। 30 जनवरी 1948 को। 30 जनवरी को देश भर में शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। निम्नलिखित में से किसे लोकनायक कहा जाता है? तो आंसर हो जाएगा आपका जयप्रकाश नारायण को। कुछ प्रमुख व्यक्ति और उनके उपनाम को देने वाले जयप्रकाश नारायण को लोकनायक कहा जाता है। चलिए कुछ उपाधियों को देखते हैं। सबसे पहले गुरुदेव। गुरुदेव जो हैं ये रविंद्रनाथ टैगोर को महात्मा गांधी ने कहा था। गुरुदेव महात्मा गांधी ने रविंद्रनाथ टैगोर को कहा था। महात्मा की उपाधि महात्मा गांधी को रविंद्रनाथ टैगोर ने दिया था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस को यह उपाधि एडोल्फ हिटलर ने दिया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि बारदौली की महिलाओं के द्वारा दिया गया था। देश रत्न या अजातशत्रु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कहा जाता है और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न या अजातशत्रु का उपाधि महात्मा गांधी के द्वारा मिला था।
उसके बाद कायदे आजम, कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना को महात्मा गांधी ने कहा था। देश नायक सुभाष चंद्र बोस को रविन्द्रनाथ टैगोर ने, टैगोर ने उपाधि दी थी। विवेकानंद को वि, स्वामी विवेकानंद को विवेकानंद की उपाधि महाराजा खेतरी ने प्रदान किया था। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को कहा जाता है और राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। राजा की उपाधि राजा राम मोहन राय को अकबर द्वितीय ने दिया था। अर्धनंगा फकीर महात्मा गांधी को विंस्टन चर्चिल ने कहा था। लोकमान्य की उपाधि बाल गंगाधर तिलक को उनके अनुयायियों के द्वारा दिया गया था। क्वेश्चन तेईस है कि बुलंद दरवाजा निम्नलिखित में से कहाँ है? तो बुलंद दरवाजा फतेहपुर सिकरी में स्थित है। बुलंद दरवाजा का निर्माण अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में करवाया था। अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1542 को होता है। इसके बचपन का नाम जलाल था। वह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर बादशाही गाजी की उपाधि से राज सिंहासन पर बैठा। बैरम खां 1556 से 1560 ईस्वी में अकबर का संरक्षक रहा और पानीपत की जो लड़ाई होती है, पाँच पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 नवंबर 1556 को, इसमें अकबर और हेमू के बीच इस युद्ध में अकबर विजय होता है। और हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 को मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हुआ। इसमें युद्ध में अकबर फिर विजय हुआ। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक और हाथी का नाम प्रसाद था। दीन इलाही धर्म का प्रधान पुरोहित कौन था? अकबर था। दीन इलाही धर्म स्वीकार करने वाला प्रथम और अंतिम हिंदू शासक बीरबल था। महेश दास नामक ब्राह्मण को राजा बीरबल की पदवी दी गई थी। राजस्व प्राप्ति की जब्ती प्रणाली अकबर के शासनकाल में प्रचलित थी। अकबर के दीवान राजा टोडरमल, जिसको खत्री, जो खत्री जाति के थे, इन्होंने 1580 में दहसाल बंदोबस्त लागू किया और अकबर के दरबार में प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन रहा करते थे। छोड़ देते थे कि बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, परेशान हो जाइएगा आप लोग भी डिस्कशन पर पढ़ के। भारत का व्यापारिक संबंध सबसे पहले किस यूरोपीय देश में स्थापित हुआ? तो भारत का व्यापारिक संबंध सबसे पहले पुर्तगाल के साथ था, पुर्तगाल के साथ। 17 मई चौदह सौ अंठानवे को जो वास्को डी गामा ने भारत के पश्चिमी तट स्थित कालीकट बंदरगाह पहुंचकर भारत एवं यूरोप के बीच नए समुद्री मार्ग का खोज करता है और इस यात्रा में वास्को डी गामा ने नई समुद्री मार्ग का खोज किया। जातक पवित्र ग्रंथ है, तो जातक पवित्र ग्रंथ है बौद्ध धर्म का। बौद्ध धर्म का जातक जो था वो पवित्र ग्रंथ था। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका 26, भगवान बुद्ध ने अपने पहले धर्म उपदेश दिए। तो भगवान बुद्ध ने पहले अपने धर्म उपदेश दिए थे कहाँ पे? तो वो दिए थे सारनाथ में। कहाँ पे? सारनाथ में दिए थे। और सर्वाधिक उपदेश पूछे तो कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में।
राजनामा फारसी में अनुवाद था। तो रजनामा फारसी में अनुवाद महाभारत का था। किसका? महाभारत का। नकीब खां, अब्दुल कादिर बदायूनी, शेख सुल्तान ने रामायण एवं महाभारत को फारसी में अनुवाद किया। महाभारत का नाम रजनामा युद्धों की पुस्तक रखा गया। पंचतंत्र का फारसी भाषा में अनुवाद अबुल फजल ने अनवर ए सदा सदाअत नाम से और मौलाना हुसैन फैज ने यार ए दानिश के नाम से किया। हाजी इब्राहिम सरहंदी ने अथर्ववेद का फारसी में अनुवाद किया। हाजी इब्राहिम सरहंदी ने। राजतरंगिणी का फारसी अनुवाद मुल्ला शाह मोहम्मद ने किया। लीलावती का फारसी में अनुवाद फैजी ने किया। भागवत पुराण का फारसी अनुवाद टोडरमल ने किया और अब्दुल कादिर बदायूनी ने सिंहासन बत्तीसी का अनुवाद फारसी में किया। क्वेश्चन 28 है कि वह मुगल सम्राट जिसका दो बार अभिषेक हुआ वह कौन था? तो वो आपका औरंगजेब था। औरंगजेब को दो बार अभिषेक करवाया गया था। उसके बाद है औरंगजेब को सुनहरा फरमान कब प्रदान किया गया था? तो औरंगजेब को सुनहरा फरमान 1632 में गोलकुंडा के सुल्तान अब्दुल्ला कुतुब शाह 1626 से 1672 में प्रदान किया गया था। आंसर नंबर बी 1632। पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार कब किया था? तो पुर्तगालियों ने जो गोवा पर अधिकार कर लिया था वो किया था आपका, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी 1510 में। कब? 1510 में। पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार 1510 में कर लिया था। सतलज, चिनाब, रावी निम्न में से किसकी सहायक नदियां हैं? तो सतलज, चिनाब और रावी ये सभी सिंधु की सहायक नदी है। किसकी? सिंधु की सहायक नदी है। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी दिबांग, लोहित, मानस, तीस्ता, दिहांग, धारला, स्वर्णसारी, सुबानसिरी ये सभी किसकी? ब्रह्मपुत्र की जो है वो सहायक नदी है। कावेरी की सहायक नदी हेमावती, भवानी, अमरावती, अक्रावती है और गंगा की सहायक नदी यमुना, गंडक, बूढ़ी गंडक, महानंदा है। बत्तीस में है कि पृथ्वी एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है। तो पृथ्वी एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है चंद्रमा। चंद्रमा करेक्ट आंसर। पृथ्वी का आकार, पृथ्वी आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल पर बने लंब से, उसके लंब से साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है और दूसरे शब्दों में पृथ्वी का अक्ष पृथ्वी के कक्षतल से साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाता है। यह सौरमंडल का एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन संभव है। इसका विषुवतीय व्यास बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर और ध्रुवीय व्यास बारह हजार सात सौ चौदह किलोमीटर है। दोनों व्यासों का अंतर बयालीस किलोमीटर का है। सूर्य पृथ्वी से दूरी पर एक सौ उनचास दशमलव छः मिलियन किलोमीटर पर है और यह अपने अक्ष पर पश्चिम से पूरब 1610 किलोमीटर प्रति घंटा चाल से 23 घंटे 26 मिनट 4 सेकंड में एक पूरा चक्कर लगाती है। पृथ्वी की इस गति को घूर्णन या दैनिक गति कहते हैं। इसी के कारण दिन और रात होता है।
अब तैंतीस नंबर प्रश्न देखिएगा कि स्वेज नौ परिवहन नहर भूमध्य सागर को किसके साथ जोड़ता है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, लाल सागर को। किसके साथ? लाल सागर के साथ जोड़ता है। स्वेज नौ परिवहन नहर भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ता है। चलिए स्वेज नहर के बारे में कुछ देखते हैं, फिर स्किप करेंगे। स्वेज नहर ऐसी पहली नहर है जो भूमध्य सागर को सीधे लाल सागर से जोड़ती है। इसे नवंबर अठारह सौ उनहत्तर में नौ पर नौ परिवहन के लिए खोला गया था। स्वेज नहर एक कृत्रिम समुद्र स्तरीय जलमार्ग है। यह नहर अफ्रीका को एशिया महाद्वीप से अलग करती है। एशिया को अफ्रीका महाद्वीप से अलग करती है। यह एशिया और यूरोप के बीच सबसे छोटा समुद्री मार्ग प्रदान करती है। स्वेज नहर की लंबाई एक सौ अड़सठ किलोमीटर है। मिस्र द्वारा इसका राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ छप्पन में किया गया। स्वेज नहर के दक्षिणी छोर पर पोर्ट स्वेज और उत्तरी छोर पर पोर्ट सैयद पतन है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका चौंतीस। तने की कटाई का प्रयोग निम्नलिखित में से किना किसे पुनः उगाने के लिए किया जाता है? तो तने की कटाई का प्रयोग गन्ना गन्ना पुनः उगाने के लिए किया जाता है। गन्ना जिसको शुगर कैन कहते हैं, शुगर देखिए सैक्रम ऑफिसिनेरियम ऑप्सीनेरियम ये इसका साइंटिफिक नेम है। इसके लिए जो गन्ना की खेती के लिए जो टेम्परेचर होता है वो उष्ण और आर्द्र जलवायु के साथ 21 से 27 डिग्री सेल्सियस के बीच। यहाँ पे वर्षा पचहत्तर से लेके 100 सेंटीमीटर होती है। मिट्टी का प्रकार गहरी समुद्र दोमट मिट्टी होनी चाहिए। और गन्ना उत्पादक राज्य में सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर तमिलनाडु और फिर बिहार है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत की महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। कौन? राष्ट्रपति। संविधान का भाग पाँच अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत भारत में महान्यायवादी का पद का सृजन किया जाता है। महान्यायवादी भारत सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। यह भारत सरकार को विधिक मामले पर सलाह देता है और महान्यायवादी की नियुक्ति संघीय मंत्रिपरिषद की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? तो भारत का जो राष्ट्रपति होगा वो अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को सौंपता है। किसे? उपराष्ट्रपति को। वाइस प्रेसिडेंट। अनुच्छेद तिरसठ के अनुसार भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा और संविधान का अनुच्छेद तिरसठ के अनुसार एक उपराष्ट्रपति होगा। उपराष्ट्रपति से संबंधित प्रावधान अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया गया है। अमेरिका के संविधान से उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं, जो कि अनुच्छेद चौंसठ में वर्णित है। अनुच्छेद चौंसठ में उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, अतः इसे महा मतदान का अधिकार नहीं है, किंतु सभापति के रूप में निर्णायक मत देने का अधिकार है। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंडल अनुच्छेद छियासठ होते हैं और उपराष्ट्रपति की पदावधि अनुच्छेद सड़सठ में दिया हुआ है।
सैंतीस नंबर प्रश्न है कि राज्य मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो राज्य मंत्री परिषद विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। विधानसभा लेजिस्लेटिव असेंबली। विधानसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, किंतु विशेष परिस्थिति में राज्यपाल को यह अधिकार होता है कि वह इससे पूर्व भी इसको विघटित कर सकता है। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि भारत के महान्यायवादी को कौन हटा सकता है? तो भारत के महान्यायवादी को जो है वो राष्ट्रपति हटा सकते हैं, राष्ट्रपति हटा सकते हैं। ये क्वेश्चन लगता है, एक मिनट। तो भारत के महान्यायवादी को राष्ट्रपति हटा सकते हैं। भारत के जो महान्यायवादी होंगे वो अनुच्छेद छिहत्तर में भारत के महान्यायवादी का पद का प्रावधान है। अनुच्छेद कितना? छिहत्तर में, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनचालीस। अच्छा, यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिए कि महान्यायवादी को हटाने की प्रक्रिया और उसके आधार संविधान में नहीं बनाए गए हैं। वह राष्ट्रपति के प्रसाद पंथ धारण करता है और राष्ट्रपति द्वारा किसी भी समय से हटाया जा सकता है। उनचालीस नंबर है, राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक बुलाता है। तो राज्यसभा और लोकसभा की जो संयुक्त बैठक है वह बुलाते हैं राष्ट्रपति, लेकिन अध्यक्ष अध्यक्षता करता है लोकसभा का अध्यक्ष। यदि किसी साधारण विधायक पर दोनों सदनों में कोई असहमति हो तो उसे सुलझाने के लिए राष्ट्रपति दोनों दोनों सदनों की संयुक्त बैठक अनुच्छेद 108 के तहत बुलाते हैं। एक व्यक्ति ग्राम पंचायत की सदस्यता के लिए चुनाव लड़ना चाहता है, उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? तो ग्राम पंचायत चुनाव के लिए अगर चुनाव लड़ना चाहता है तो उसकी उम्र होनी चाहिए 21 वर्ष या उससे ज़्यादा, 21 वर्ष या उससे ज़्यादा। पंचायती राज, पंचायती राज लॉर्ड रिपन का अठारह में संकल्प स्थानीय स्वशासन के लिए मैग्ना कार्टा का हैसियत रखता है। रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है। पंचायती राज व्यवस्था का मूल उद्देश्य विकास की प्रक्रिया में जन भागीदारी को सुनिश्चित करना तथा लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को बढ़ावा देना है। पंचायती राज का शुभारंभ, पंचायती राज का शुभारंभ जो है वो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी को भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा राजस्थान के नागौर जिला से हुआ। 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंडित नेहरू ने आंध्र प्रदेश राज्य में पंचायती राज प्रारंभ किया। पंचायत को यदि किसी विधि के अधीन पहले ही विघटित नहीं कर दिया जाता तो इसकी अवधि अपने प्रथम अधिवेशन के लिए नियत तारीख से पाँच वर्ष होगी। अनुच्छेद 243 के डॉ में है। यदि किसी पंचायत को समय से पूर्व विघटित कर दिया जाता तो उसके निर्वाचन छः महीने के भीतर शेष शेष बचे हुए अवधि के लिए कराया जाता है। और किंतु यदि पंचायत ऐसे समय विघटित किया जाता है जब उसकी अवधि छः महीने से कम बची हो तो शेष अवधि के लिए निर्वाचन कराना जरूरी नहीं होता है।
इकतालीस नंबर प्रश्न है कि राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए आवश्यक न्यूनतम उम्र सीमा कितनी है? तो 30 वर्ष है। राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए आवश्यक न्यूनतम उम्र सीमा 30 वर्ष है। राज्यसभा राज्यसभा भारतीय संसद का द्वितीय या उच्च सदन है। राज्यसभा की संरचना अनुच्छेद 80 में है। संविधान के अनुच्छेद 80 में राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 250 निर्धारित की गई है, जिसमें 12 राष्ट्रपति द्वारा नवनिर्देशित किए जाते हैं और 238 सदस्य राज्यों और संघ क्षेत्रों से प्रतिनिधित्व होते हैं। संविधान की चौथी अनुसूची में राज्यसभा के राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के स्थानों यानी सीटों का आवंटन का उपबंध किया गया। स्थानों का आवंटन प्रत्येक राज्य की जनसंख्या के आधार पर किया जाता है। अनुच्छेद चौरासी में संसद की सदस्यता सदस्यता के लिए योग्यता निर्धारित की गई है और राज्यसभा की सदस्यता के लिए जो योग्यता होगी वो होगा कि उसे भारत का नागरिक होना चाहिए, कम से कम तीस वर्ष की आयु होना चाहिए और राज्यसभा का एक अस्थायी सदन है जो कभी भी भंग नहीं होती है। राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती है। इसके जो सदस्य होते हैं छः वर्ष छः वर्ष का इनका कार्यकाल होता है और इसके एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष के बाद सेवानिवृत्त हो जाते हैं, जो अनुच्छेद तिरासी के खंड एक में है। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, जो अनुच्छेद नवासी में है। उपसभापति यदि राज्यसभा का सदस्य नहीं रहता तो अपना पद रिक्त कर देगा। सभापति को संबोधित त्यागपत्र द्वारा वह अपना पद त्याग सकेगा। जब सभापति या उपसभापति को पद से हटाने का संकल्प विचाराधीन हो, वह पीठासीन नहीं होगा, अनुच्छेद बिरानवे में है। मंत्रिपरिषद राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी नहीं होता है। बयालीस नंबर है कि भारत के राष्ट्रपति को पद से हटा सकता है, तो भारत के राष्ट्रपति को पद से हटा सकता है संसद। कौन? संसद। राष्ट्रपति पर महाभियोग अनुच्छेद इकसठ में दिया हुआ है। राष्ट्रपति द्वारा संविधान के प्रावधानों का उल्लंघन पर संसद के किसी सदन द्वारा उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है, लेकिन इससे पहले राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले लिखित सूचना दी जाए जिस पर उस सदन के एक चौथाई सदस्य के हस्ताक्षर हो। संसद के उस सदन जिसमें महाभियोग का प्रस्ताव पेश है के दो तिहाई सदस्यों द्वारा पारित कर देने पर प्रस्ताव दूसरे सदन में जाएगा और तब दूसरा सदन राष्ट्रपति पर लगाए गए आरोपों की जांच करेगा या करवाएगा और ऐसी जांच में राष्ट्रपति के ऊपर लगाए गए आरोपों को सिद्ध करने वाला प्रस्ताव दो तिहाई बहुमत से पारित हो जाता है। तब राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया पूरी समझी जाएगी और उसी तिथि से राष्ट्रपति का पद त्याग करना होगा। क्वेश्चन तैंतालीस देखेंगे कि अनुच्छेद 370 का संबंध किस राज्य विशेष प्रावधान से है? तो ये जम्मू कश्मीर से है, जो वर्तमान में अब समाप्त हो चुका है। श्वेत क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? तो श्वेत क्रांति का संबंध दूध से है। किससे है? दूध से। रेशम किससे उत्पन्न होता है? तो रेशम जो है वो रेशम कीड़े के लार्वा से रेशम का उत्पादन किया जाता है।
रेशम, ये सिल्क या रेशे के जातव रेशे होते हैं। रेशे के फाइबरों को, रेशे जो हैं रेशम के फाइबर को बनाते हैं। रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम के कीटों का पालन रेशम कीट पालन यानी सेरीकल्चर कहलाता है। छियालीस नंबर है, दूध के फटने पर कौन सा एसिड उत्पन्न होता है? तो दूध के फटने पर लैक्टिक एसिड उत्पन्न होता है। लैक्टिक अम्ल जो है ये दूध में होता है, टार्ट्रिक अम्ल इमली में होता है, एसिटिक अम्ल फलों में होता है, एसिटिक अम्ल फलों के रसों में, फॉर्मिक जो होता है वो लाल चींटियों में होता है, साइट्रिक अम्ल खट्टे फल में, बेंजोइक अम्ल घास, पत्ते और मूत्र में होता है, ऑक्सलिक अम्ल बेसारेल या बेसारेल का वृक्ष टमाटर में और ग्लूमेटिक अम्ल गेहूं में होता है। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि किस रक्त वर्ग के व्यक्ति सर्वदाता यानी यूनिवर्सल डोनर कहलाते हैं? तो ब्लड ग्रुप ओ जिसका होता है वो यूनिवर्सल डोनर होता है। मनुष्य के जो रुधिर वर्ग होते हैं उसका खोज सबसे पहले लैंडस्टीनर ने उन्नीस सौ में पता लगाया और सभी मनुष्यों का रुधिर समान न होकर अलग-अलग होता है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि संतरे किसके प्रबल स्रोत हैं? तो संतरे जो हैं वो विटामिन के प्रबल स्रोत हैं। विटामिन विटामिन शब्द का सर्वप्रथम खोज सी फंक के द्वारा 1911 में किया गया था और मानव शरीर में इस कार्बनिक पदार्थ की आवश्यकता कम मात्रा में होती है। 49 है कि इनमें से कौन सा रोग मच्छरों से होने वाला रोग नहीं है? तो घेंघा रोग जो है वो आयोडीन की कमी से होने वाला रोग है, ना कि मच्छरों से। घेंघा एक रोग है जिसे गला फूल जाता है और ये शरीर में आयोडीन की कमी से होता है। आयोडीन की कमी के कारण थायराइड ग्रंथि में सूजन आ जाता है। मच्छर से होने वाला रोग है डेंगू, जो कि मादा एंटीज के काटने से होता है। चिकनगुनिया मादा एंडीज से, मलेरिया मादा एनफिलीज से, फलेरिया बाउचेरिया ब्रैक्टोफाई से, जीका बुखार, पीला बुखार, ये सभी मच्छरों से होने वाले रोग हैं। पचास नंबर है कि पालक के पत्ते किसके प्रबल स्रोत होते हैं? तो पालक के पत्ते जो हैं वो आयरन के प्रबल स्रोत होते हैं। विटामिन ए का प्रबल स्रोत गाजर है। गाजर में प्रचुर मात्रा में कैरोटीन पाया जाता है और विटामिन ए का स्रोत तेल, गेहूं, अंडे का जर्दी, सोयाबीन आदि हैं। इक्यावन नंबर है, दंत क्षय का कारण है। तो दंत क्षय का कारण जो है वो है बैक्टीरिया जनित संक्रमण, ऑप्शन नंबर सी। मुंह का पीएच मान 5.5 कम होने पर दांतों का क्षय प्रारंभ हो जाता है और दांतों में जो इनामेल होता है वो कैल्शियम हाइड्रोक्सीएपेटाइट यानी कि कैल्शियम फॉस्फेट का क्रिस्टलीय रूप से बना होता है, जो कि शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है और यह जल में नहीं घुलता, लेकिन मुंह का पीएच मान 5.5 से कम होने पर यह संक्षारित हो जाता है और मुंह में उपस्थित बैक्टीरिया भोजन के पश्चात मुंह में अपशिष्ट शर्करा या खाद्य पदार्थ का निम्नीकरण करके अम्ल उत्पन्न करते हैं और भोजन के बाद मुंह साफ करने से इसके बचा इसे इसका बचाव किया जा सकता है।
मुंह की सफाई के लिए क्षारकीय दंतमंजन का उपयोग करने से अम्ल की अधिक मात्रा में उदासीन किया जा सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप दंत क्षय को रोका जा सकता है। बावन नंबर क्वेश्चन है कि एंटीटॉक्सिन का इंजेक्शन किसके रोकथाम के लिए दिया जाता है? तो टिटनेस के रोकथाम के लिए एंटीटॉक्सिन वैक्सीन दिया जाता है। टीबी यानी कि तापेदिक या फिर क्षय रोग जिसको बोलते हैं, ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु के कारण होता है। इससे हमारा जो लंग्स के टिश्यू होते हैं उसमें वायु के द्वारा संक्रमण होता है। वीसीजी ये वैसिलस कोलमेट गुएरिन का टीका मुख्यतः क्षय रोग की रोकथाम के लिए उपयोग किया जाता है। टाइफाइड अत्यधिक संक्रमण बैक्टीरिया साल्मोनेला टाइफी के कारण होती है और यह संक्रमित भोजन पानी के माध्यम से फैलता है। तिरपन नंबर प्रश्न है कि अल्बर्ट आइंस्टीन थे एक प्रसिद्ध, तो अल्बर्ट आइंस्टीन एक भौतिकी शास्त्री थे, एक फिजिशियन थे ये। इसके बाद है भाप इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो जेम्स वॉट ने भाप इंजन का आविष्कार किया था। इसे प्रश्न बहुत बार देख चुके हैं, इसको हम स्किप करते हैं। किसी माध्यम का ताप बढ़ता है, किसी माध्यम का ताप बढ़ता है तो उस माध्यम में प्रकाश का वेग क्या होगा? तो जब किसी माध्यम में ताप बढ़ता है तो उस माध्यम में प्रकाश का वेग अपरिवर्तित रहता है। मुख्यतः निम्न में से मुख्यतः निम्न गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है। तो इसमें से पूछा गया है कि कौन सा गैस जो है वो ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है, तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है, तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा carbon dioxide, option number A. क्या हो जाएगा? Carbon dioxide. अगला प्रश्न देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन, निम्न में से किसमें अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत का उपयोग होता है? तो सौर लालटेन में अपरंपरागत ऊर्जा स्रोत का उपयोग होता है। ऊर्जा के वो स्रोत जिनका प्रयोग अभी जल्दी में ही किया जा रहा है उसे अपरंपरागत स्रोत कहते हैं, जैसे आपका सोलर एनर्जी हो गया, पवन ऊर्जा हो गया, बायोगैस, गोबर गैस हो गया। अट्ठावन नंबर प्रश्न है कि निम्न यंत्र से विद्युत धारा का मापन कहते हैं। तो विद्युत धारा को एम्पियर में मापने हेतु प्रयुक्त आमीटर है। वायु की शक्ति और गति मापने का यंत्र एनीमोमीटर है। दो बिंदु के आवेशों भिन्नता को मापने वाला यंत्र वोल्टीमीटर है। फैदोमीटर से समुद्र की गहराई मापते हैं और विद्युत प्रवाह की दिशा को बदलने वाला उपकरण एसी को डीसी में बदलने वाला उपकरण रेक्टिफायर है। पौधे की वृद्धि को दर्शाने वाला यंत्र क्रेस्कोग्राफ है। हृदय की गति जो मापने वाला यंत्र होता है उसको कार्डियोग्राफ बोलते हैं और पानी के जहाज़ों में जो सही समय ज्ञात करने के लिए उपयुक्त उपकरण होता है उसको क्रोनोमीटर बोलते हैं, क्रोनोमीटर। 59 है कि डायनेमो वह यंत्र है जो निम्न को परिवर्तित करता है। तो डायनेमो वह यंत्र है जो यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ऑप्शन नंबर बी।
सौर सेल की बात करें तो सौर सेल ऊर्जा जो सौर सेल जो है ये प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, लाउड स्पीकर विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में और सितार यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। वहीं आपका बल्ब, ट्यूब लाइट, हीटर का जलना, ये सभी जो है विद्युत ऊर्जा को प्रकाश और ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित करता है। मोमबत्ती का जलना रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश और ऊष्मा ऊर्जा में, कोयले का जलना रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में, विद्युत सेल रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, इंजन ऊष्मा ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में और प्रकाश विद्युत सेल प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। साठ देखिएगा, गैल्वेनीकृत लौह चादरों पर निम्न की परत चढ़ी होती है। तो इस पे जस्ता का परत चढ़ाया जाता है ताकि इसे जो है जंग से बचाया जा सके। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर इकसठ, पृथ्वी में उपलब्ध सबसे कठोरतम पदार्थ है। तो पृथ्वी में उपलब्ध सबसे कठोरतम पदार्थ जो हो जाएगा वो आपका होगा हीरा, option number B. Washing soda किसका सामान्य नाम है? तो वॉशिंग सोडा का सामान्य नाम देखेंगे तो सोडियम कार्बोनेट हो जाएगा, N A two C O three into ten H two O. इसका अन्य नाम जो है सोडियम कार्बोनेट का वो धोने वाला सोडा या फिर वॉशिंग सोडा भी होता है। अगला देखते हैं, जूट के उत्पादन में बिहार का कौन सा जिला अग्रणी है अग्रणी है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा डी, कटिहार। जूट के उत्पादन में बिहार का जो कटिहार जिला है ये सबसे आगे है। ये देख रहे हैं कि थर्टी सिक्सटी थ्री जो बीपीएससी का एग्जाम हुआ था उसमें ये पूछा गया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बाबू कुंवर सिंह ने बिहार के किस क्षेत्र से नेतृत्व प्रदान किया था? इस सब प्रश्न का डिस्कशन हम नहीं दे पाएंगे, मिल जाएगा आपको स्टडी नोट्स में, और बहुत बार इस प्रश्न का हम डिस्कशन कर चुके हैं तो इसको स्किप करेंगे, वीडियो लंबा नहीं करेंगे। तो इस प्रश्न का आंसर आरा हो जाएगा। बाबू कुंवर सिंह जो थे वो कहाँ से? आरा से थे। बिहार में लगभग कितने क्षेत्र पर कृषि कार्य होता है? तो 60% क्षेत्र पर कृषि कार्य होता है। बिहार राज्य गंगा एवं उसकी सहायक नदियों द्वारा निर्मित मैदानी क्षेत्र स्थित है। यह मैदानी क्षेत्र उपजाऊ जलोढ़ मृदा, भूजल संसाधनों से समृद्ध है। कृषि हेतु भौगोलिक अनुकूलताओं की उपलब्धता के कारण यह एक कृषि प्रधान राज्य है। फणीश्वरनाथ रेणु का जन्म कहाँ हुआ था? तो फणीश्वरनाथ रेणु का जन्म पूर्णिया में हुआ था। फणीश्वरनाथ रेणु जो थे वो बिहार के पूर्णिया जिले के औराही हिंगना नामक गांव में हुआ था। उन्होंने 1942 में भारत छोड़ो स्वाधीनता आंदोलन में भाग लिया और उनके प्रसिद्ध कहानी ढुमरी, अग्निखोर, आदिम रात्रि, आदिम रात्रि की महक, तीसरी कसम उर्फ मारे गए गुलफाम, मैला आंचल, पड़ती परिकथा, ये सभी इनकी उपन्यास है।
68 देखते हैं, बिहार में कुल कितने प्रमंडल हैं? तो बिहार में कुल नौ प्रमंडल हैं, पटना, सारण, मगध, दरभंगा, तिरहुत, पूर्णिया, कोसी, भागलपुर और मुंगेर। ठीक है, वर्ष 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार में कुल जनसंख्या कितनी है? तो कुल जनसंख्या कितनी है, इस प्रश्न का अगर आप आंसर देखेंगे तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो यहाँ पे दिया है कि वर्ष 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या आठ करोड़ अट्ठाईस लाख अठहत्तर हजार सात सौ छियानवे है। अगला प्रश्न देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर, सितारा देवी किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो सितारा देवी लोक नृत्य से संबंधित है। इनका जन्म जो है कोलकाता में तीन अक्टूबर उन्नीस सौ बीस को होता है और रविंद्रनाथ टैगोर ने सितारा देवी को नृत्य सम्राज्ञी का खिताब भी दिया था। पटना हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो 1916 में पटना हाई कोर्ट का स्थापना होता है। पटना उच्च न्यायालय की बात करें तो 3 फरवरी 1916। बहत्तर नंबर प्रश्न है कि बिहार में लोकसभा सीट की संख्या कितनी है? तो बिहार में लोकसभा सीट की संख्या 40 है और लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीट 6 है। गोपालगंज, हाजीपुर, समस्तीपुर, गया, जम्मू और सासाराम। ठीक है, ये सारे लोकसभा सीट हैं। उसके बाद आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर तिहत्तर को, तो भारत में सत्याग्रह गांधी जी ने कहाँ शुरू किया था? तो भारत में प्रथम सत्याग्रह गांधी जी ने शुरू किया था चंपारण से। कहाँ से? चंपारण से। चंपारण सत्याग्रह की अगर हम बात करें तो यह एक किसान आंदोलन था जो कि वर्ष 1917 में गांधी जी के नेतृत्व में नील उत्पादक किसानों को तिनकठिया प्रथा के विरोध में हुआ था। ठीक है, चौहत्तर नंबर प्रश्न है कि वर्तमान भारत के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो जब आपका एग्जाम हुआ था दो हज़ार, दो हज़ार अठारह में, उस समय जो प्रश्न पूछा गया था तो उस समय आपसे पूछा गया है कि राष्ट्रपति कौन थे। ठीक है, वर्तमान तो द्रौपदी मुर्मू है, लेकिन अब अभी का, लेकिन 2008 में, 2008 का है, सॉरी 18 निकल गया, 2008 में जो एग्जाम हुआ था उस समय जो क्वेश्चन पूछा गया था तो उसके अकॉर्डिंग आपका प्रतिभा देवी सिंह पाटिल हो जाएगी, है ना, जो कि भारत की पहली महिला राष्ट्रपति थी, Pratibha Devi Patil. Option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं कि भारत के तेईसवें सेना प्रमुख कौन बने? तो भारत के तेईसवें सेना प्रमुख दीपक कपूर को बनाया गया था। ठीक है, दीपक कपूर को। उसके बाद भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? ये सब सब आपका करंट अफेयर का प्रश्न जो है इसको स्किप करते हैं और इसका आप देख लीजिएगा वर्तमान वाला। भारत के जो मुख्य न्यायाधीश कौन है तो इसका आंसर आपको उसके अकॉर्डिंग डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश अगर देखा जाए तो डी वाई चंद्रचूड़ हैं। नवनिर्मित नालंदा विश्वविद्यालय के विजिटर कौन बनाए गए हैं? तो नवनिर्मित नालंदा विश्वविद्यालय के विजिटर जो है वो प्रथम विजिटर पूर्व डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को बनाया गया, जो कि नालंदा की स्थापना 2014 में राजगीर में प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय के ध्वंसावशेष पर किया गया था और वर्तमान 2017 में जो डॉक्टर विजय भटकर को इस विद्यालय का चांसलर बनाया गया।
बिहार में कितनी साक्षरता दर 2001 की जनगणना के अनुसार है? तो 2001 की जनगणना के अकॉर्डिंग देखा जाए तो 47.53% है, लेकिन वर्तमान आप 2011 का जनगणना पढ़ रहे हैं तो कुल साक्षरता 61.8% है, जिसमें पुरुष साक्षरता 71.2 है और महिला साक्षरता 51.5% है। आगे देखते हैं कि भारतीय स्टेट बैंक ने हाल ही में भारत के बाहर कहां अपनी नई शाखा खोला? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा कि भारतीय स्टेट बैंक इजराइल में 2007 में अपनी नई शाखा खोली, इजराइल में। सार्क का सबसे नया सदस्य है, तो सार्क का नया सदस्य अफगानिस्तान है। सार्क जो कि दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय संघ संगठन, इसका नाम दक्षेस भी है, 1985 में इसका स्थापना होता है, काठमांडू हेडक्वार्टर है। वर्तमान में इसमें जो सदस्य देश हैं वो भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव, भूटान सब मिलकर जो है एक संगठन है। और 2007 में सार्क में 14वें शिखर सम्मेलन में अफगानिस्तान इसका आठवां सदस्य बना था। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश में राजतंत्र की समाप्ति कर गणतंत्र की स्थापना हुई? तो नेपाल। नेपाल ने राजतंत्र को समाप्त कर गणतंत्र की स्थापना की और नेपाल के राजतांत्रिक व्यवस्था के अंतिम शासक राजा ज्ञानेंद्र विक्रम शाह थे, ज्ञानेंद्र विक्रम शाह। वर्ष 2010 में आयोजित होने वाले कॉमनवेल्थ खेलों की मेजबानी करेगा तो वो करेगा आपका भारत। 2022 में बर्मिंघम इंग्लैंड में कॉमनवेल्थ और ऑस्ट्रेलिया कुल 178 पदक प्राप्त कर तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा। भारत ने 32 स्वर्ण स्वर्ण सहित कुल 61 पदक जीते और पदक तालिका में चौथा स्थान प्राप्त किया। वर्ष 2008 में हो रहे ओलंपिक खेलों का आयोजन स्थल है। 2008 में जो ओलंपिक हुआ था वो चीन में हुआ था। बिहार में पुल सड़क निर्माण के लिए सरकार किस कंपनी के साथ अनुबंध किया? तो बिहार में पुल सड़क निर्माण के लिए तातिया कंस्ट्रक्शन नामक कंपनी के साथ सहयोग किया। ध्यानचंद किस खेल से संबंधित खिलाड़ी? तो ध्यानचंद हॉकी के खिलाड़ी, प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। टाई ब्रेकर किस शब्द, टाई ब्रेकर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो टाई ब्रेकर आपका फुटबॉल और हॉकी दोनों से संबंधित है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपका आता है सतासी। झारखंड देश का कौन सा राज्य है? तो झारखंड देश का 28वां राज्य है जिसका गठन 15 नवंबर 2002 को हुआ, जिसकी राजधानी रांची है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क यूएसए में है। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे कि जसपाल राणा का नाम निम्नलिखित खेलों में से एक संबंधित है, तो जसपाल राणा निशानेबाजी से संबंधित है, जसपाल राणा निशानेबाजी से। डब्ल्यू डब्ल्यू ई के भागीदार द ग्रेट खली का असली नाम क्या है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा W W E wrestler the great Khali का असली नाम है, ऑप्शन नंबर सी।
उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 92, पंडित रविशंकर का संबंध निम्नलिखित में से किस वाद्य वादन से है? तो पंडित रविशंकर का संबंध सितार वाद्य यंत्र से है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं कि एक लंबे अंतराल के बाद भारत एवं बांग्लादेश के बीच कौन सी रेलगाड़ी चलाई गई? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा मैत्री एक्सप्रेस भारत और बांग्लादेश के बीच चलाई गई। समझौता एक्सप्रेस भारत पाकिस्तान के बीच, सद्भावना एक्सप्रेस दिल्ली से सुल्तानपुर के बीच और मिताली एक्सप्रेस न्यू जलपाईगुड़ी से ढाका बांग्लादेश के बीच। वेलिंगटन कप का संबंध किस खेल से है? तो वेलिंगटन कप का संबंध जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा हॉकी से। किससे? हॉकी से। मोबाइल सेलफोन के काम करने के लिए कौन कौन सा अति आवश्यक है? तो मोबाइल सेलफोन के काम करने के लिए अति आवश्यक आपका हो जाएगा, एक तो होगा आपका काम करने के लिए अनुकूल हैंडसेट, सेवा प्रदाता नेटवर्क और सिम कार्ड, सभी डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से पर्सनल कंप्यूटर के कुंजी पटल को कुंजी परंपरागत टाइपराइटरों में उपलब्ध नहीं है? तो वो हो जाएगा आपका एंटर। एंटर जो है वो पर्सनल कंप्यूटर की कुंजी पटल की कुंजी परंपरागत टाइगर में उपलब्ध नहीं है, जबकि tab, space bar, back space जैसे उपकरण पर्सनल परंपरागत दोनों कंप्यूटर में उपलब्ध हैं। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द इंटरनेट कार्यप्रणाली से संबंधित है? तो ईमेल जो है ये इंटरनेट कार्यप्रणाली से संबंधित है। एड्स का पूर्ण रूप क्या है? Acquired immuno deficiency syndrome. Option number C बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 99, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? तो टेलीफोन का आविष्कार ग्राहम बेल ने किया। किसने? ग्राहम बेल ने किया था टेलीफोन का आविष्कार। एंड नेक्स्ट प्रश्न है लास्ट आपका कि संक्षिप्त रूप PSLV का अर्थ क्या है? तो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ये इसका फुल फॉर्म है, तो इसे याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी, इधर भी कोई एग्जाम में ये पूछा गया था। तो फाइनली दोस्तों आपका जो ये प्रीवियस ईयर का बुक था प्रैक्टिस सेट टोटल 18 का 18 आपका आज कंप्लीट हो गया है। तो आप लोग जाके देखिएगा 18 प्रैक्टिस सेट को, काफ़ी मदद करेगा आपका। 70% अगर आप दरोगा की तैयारी करते हैं तो 70% क्वेश्चन आपका यहाँ से सॉल्व हो जाएगा और ये आपको बीपीएससी में भी हेल्प करेगा। इसमें बीपीएससी से भी रिलेटेड क्वेश्चन है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए आए होंगे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं इसके स्टडी नोट्स के मास्टर वीडियो के साथ जो कि पार्ट थर्ड होगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।